नेकबेंड की वीडियो जाहिन दोस्तों क्या हाल है नोकिया के नेकबेंड भी हमारे पास यह है टोटल आठ कोमेंट सेक्शन में मिला कि एक अगर की नीचे नेकगेंड की वीडियो मिल सकते हो लेकिन जैसे मैं multiple चीजे test करता हूं तो मेरे experience में फाइव hundred to seven hundred रुपीज लग जाते हैं एक अच्छे earphone के लिए वायर वाले की बात कर रहा हूं मैं और उसके बाद दो हजार रुपए अगर आप invest करते हो तो अच्छा neckband मिल जाता है इसी तरीके से अगर आप तीन हजार three thousand या उससे उपर invest करते हैं तो वहां से kind of earbuds सुरू हो जाता है अच्छे वाले जिन में calling भी अच्छी हो जाती है और musical experience भी आ जाता है तो यह मेरा experience है लेकिन जब बात आती है एक हजार रुपे के अंदर neckband की तो मैं भी देखना चाहता था तो मैंने कहा किया सबसे पहले तो tweet किया वहां से कुछ नाम मिले मुझे क्या लिया जा सकता जो आप लोगों को पसंद थे एक्स्पिरेंस कर रहे थे या फिर मैंने समझ में आ रहा है तो अब मताता हूं किसके साथ कैसा रहा नंबरिंग भी कर दूँगा ताकि आपको बैटर आइडिया लगे तो अगर हम अपनी छोटी से दुकान की बात करें इसमें सबसे बुरा कोन सा पता है वो यह यह स्टार्स पर जब भी ब्रैंड पैसे खरशते हैं ब्रैंड के लिए इसका नाम है बॉल्ट ओडियो करके एफेक्स चार्ज भी लिखा हुआ इस पर बॉक्स के अंदर एक्टिप टाइप सी केबल और यह मैगनेटिक है इनको आप आपस में कनेट कर सकते हो हाला कि जब कनेट करोगे म्यूजिक किसी में रुकेगा जितने मैं दिखाने वाला हूं सिर्फ एक ब्रैंड है जिसको जब ऐसे कनेट करेंगे गाने सुनते वे तो रूख जाता है वह अभी बताऊंगा इसका प्राइज हमें पड़ा 1100 के असपास और याद रखना यह ओफर में कई बार 200 रुपए उपर हो जाते है 200 रुपए नीचे हो जाते है तो यह सबाब चेक करते रहे ना हमने 1000 तक सोच था था बट हमने फिर भी ट्राइग किया ग्यारा सो का देख लेते है रेटिंग होगारा के साब से यहां पर लिखा हुआ है एक्स्ट्रा बेस और इसके अंदर एकदम बेस ही बेस है पीछे क्या बज़ रहा इंस्ट्रूमेंट क्या चल रहा कोई मतलब नहीं बेस भी इतना सस्ते वाला है किस चीज़ कोई मजा नहीं आता तो इसमें आप इंट्रस्टी मत दिखा ना गलती सभी और नेक्स प्रोड़क्ट है यह हमने लिए है इसका नाम है इंफनिटी बाय हर्मन लिखा हुआ था ग्लाइड वन ट्वेंटी हमने बाय हर्मन वगरा देखके न इसको बाय कर लिया इस पर डीप बेस भी लिखा हुआ है दूवल एक बार प्रेस करो तो बेस मोड में चला जाता है और वह काम भी करता है नॉर्म इसको फोल्ड करके आप जीन्स में रख सकते हो बाकी को रखना असाल नहीं है यह रख सकते हो पर जीन्स में रखना है तो यह आप सोच ले ना इसको पॉजिटिव और नेगिटिव में रेस्ट भाई एक तो अनकमफरेबल लगता कानों के अंदर जाके बाकी ऐसे मैं बु स्टार दूंगा ज्यादा ज्यादा खीच-काच के तो भाई आठ में से दो प्रोड निगलके बचे छे इन छे में देखते कौन कहां स्टेंड करता है जो नंबर वन पहाएगा और सबसे बेटर होगा और जो नंबर शिक्स पहाएगा तो उसमें थोड़ा पीछी रहेगा सिक्स्त नंबर पर हमारे पास है भाई पी ट्रों टेंजेंट टिक्सल हाई फाई एंसी वायलेस नेकबेंड बैटरी बैकप तो इसका बहुत श्रोंग है ठर्टी आवर्स का क्लेम कर रहा ब्रैंड और जब इस नेकबेंड को बहार निकालते हैं यहां भी टाइप सी है और मैगनेटिकली यह भी कनेक्ट हो जाता है और इसके डिजाइन को अगर आप देखोगे तो यह काफी अलग सा दिख सकता है ऐसा लग रहा है जैसे दो सेल आते है ना उनको यहां पर जोड़ दिया हो और इसके अंदर बैटरी अच्छी डाली जा सकती है साइज ज्यादा फट रही है लेकिन ट्रेबल दब जाता है जैसे हम कुछ सुनते हैं ज्यादा जो लोग छोटे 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 इंस्ट्रुमेंट होते हैं वो इतना क्लिर्टी से यह आवाज नहीं दे पाता और सबसे बड़ी बाद बाद का एक सवाल आने वाला है तो जितने मैं मैं बताने वाला हूं कॉलिंग के लिए याद रखना मैंने सॉरे टेस्ट किये नोकिया वाला अलग है थोड़ा भी बताता हूं कैसे इन में कॉलिंग आप कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं हो रही है लेकिन जहाँ मैंने इसे फैन वगएर में बैठ चेक किया या फिर पस से ज्यादा लेते हैं तो मैं आपको recommend करूँगा I understand कि budget matter करता है लेकिन थोड़ा बढ़ाई ये budget 1500 प्लस जाईए नहीं तो आपको दिक्कत होगी तो बाकी दोनों प्रोट की तरह मैं इसको वेकार नहीं कहूंगा बट हाँ अभी इससे better है है हमारे पास फिफ्थ पर आएगा नर्फ प्रो करके लिखा हुआ है प्राइज इसका 855 रूपीज टाइप सी यह आपको केबल मिल जाएगा तो pair of ear tips है volume of down का option सभी के सभी neckband में इसमें भी है design minimal सा लगा मुझे ज़्यादा ऐसे नहीं कि इसको मोटा बना दिये क्या कुछ काफी ठीक सा लगा मुझे design इसका और पहनने में भी comfortable है हाला कि यह आपको पूरा plastic मिलता है बट ऐसे ज़्यादा दिक्क्कत वली बात नहीं लगी एक अगर आप एक ऐसे बंदे हैं जिनको ऐसा music चाहिए बहुत ज़्यादा बेस नहीं चाहिए बहुत ज़्यादा ट्रेबल नहीं चाहिए मैं नॉर्मली भाई गाने सुनना पसंद करता हूं calling कर लेता हूं सबको ठीक ठीक सा मिल जैसे कई बार parents को लोग देना चाहें 35 hours का battery backup क्लेम कर रहें तो थोड़ा कम भी मिलेगा तब भी बहुत है तो मैं थोड़ा सा उन लोगों के लिए कम recommend करूंगा जो ज्यादा neckband बगारा experience कर चुके हैं अगर आप पहली बार ले रहे हैं तो आप ले सकते हैं फौर्थ नंबर पर एक्चुली आप देख रहे हैं यह मैंन टैन आवर्स है और मीवी वाले पता नहीं कौन सा नशा करते हैं वेबसाइट पर अपने सारे महेंगे बेशते हैं फोर्टीन हंडड़ का लिया था हम निनके ओफिचल वेबसाइट से जब वीडियो बनाया था Amazon पर यह एक हजार से नीचे मिल जाता है एक हजार से नीचे अच्छा लगता है फोर्टीन हंडर में तो वेकार है विगोज हमार पास ओपो एंको एम थर्टी टू आजेगा थोड़ा सा और पैसा लगा के मच बैटर प्रोडट है वो अगर आप इसको ले ले लेते हैं डेफिनेटल आपको बुरा नहीं लगेगा अच्छा है यह सिर्फ टैन हावर है वो जो की कम है डेफिनेटल दस हावर मतलब बहुत कम हो जाता है और इन तीनों को स्लेट करने में बहुत मैनद करनी पड़ जाती है वाई सुनने के लिए फर्स्ट नंबर तो यहां पे क्लेर है लेकिन सेकिंड थर्ड में सबस्यादा कनिफियूजन हो देखो ऐसे एक स्लाइडर दे रखा इसको ऊपर ले जाते ना तो यह वायर इसके अंदर ऐसे गैब बना हुआ है यह वायर ऐसे पूरी फीट हो जाती है और ऐसे नीचे ला सकते हो मतलब इसका फाइदा यह होता है जिसमने से को गले में लगाया ना पहनने के बाद आपको लगता है कि वायर यहां तक चाहिए यहां लगता है नहीं यार मैं चाहता हूं थोड़ा ऐसे रहे यहीं से खता मुझे तो कुछ ऐसा काम करता है यह डिपरेंट था इसके अंदर डिजाइन काफी मिनिमल है पसा यह चीज़ थोड़ा सा कई बार जैसे गरदन पीछे करो हल यह ऐसे बहुत ज्यादा कितना बढ़ाते हैं लेकिन ट्वेंटी आउर्स का बैटरी बैकप मिलता है यह मैंने पहली बार नोकिया का कोई मतलब नेक बैंड ट्राई किया नोकिया हैटसर टी टू थाउजंट प्राइज अब आई नाइन फिस्टी रूपीज का मिला हमें यह बाकि अमेजोन फ्लिपकाट अलग बाज चीजों का प्राइज चेक किया करो हमेशा चंडर की वही चीज़े मिलती है टाइप सी और दो यह टिप्स मिल जाएंगे और जब हमने इसको सुना है यह सबसे अलग है जितने भी इस वीडियो में है याद रखना अगर आपका एक हजार रुपे बजट है और अगर आप एक ऐसे म्यूजिक सुनना पसंद करते हैं अक्सर जो लोग बेस बहुत जादा नहीं चाहते लेकिन बेस हो काम भर का लेकिन इंस्ट्रूमेंट सपरेशन एक एक चीज़ सुनना चाहिए पीछे छोटी चीज़ बजे यह थोड़ा सा ज्यादा भी हो जाता है थोड़ा और कम भी किया जा सकता था एकुलाइजर को थोड़ा उपर नीचे करेंगे तो उसमें बेस को बढ़ाया जा सकता है लेकिन वही प्राइज बगारा के साथ मुझे बहुत अच्छा लगा यह कॉलिंग के माम बाज कटने भी लग जाता है स्पेशली जिसको कॉलिंग का काम है नजर अंदाज कर सकते हो इसके अंदर घाई करने का बटन है वोल्यूम अपडाउन का बटन है और यहाँ पर प्लेपोस का भी बटन है लेकिन इसके अंदर न कोई भी बटन पावर ओन आफ नहीं है इसको तो जैसे आप डिस्किनेट करते हो देखो यह चला गया ओन मोड में और जैसी इसको कनेट करते हैं यह ओफ हो जाता है अब ऐसे में जैसे आपने पहना आपने कर दिया डिस्कनेट हो गया बैटरी कंजूम नहीं करेगा यह अटाया कनेक्ट हो जाएगा ब्लुटूस से केस कोलिंग जादा नहीं करनी जैसे मैंने कहा ट्रेबल वाला एक्स्पिरेंस चाहिए बेज जादा नहीं पसंद है तो नोकिया ले लो दोनों के अपनी खाजियत है अब नंबर आता है नंबर वन पोजीशन पर आया है डीजो डाइजो जो भी बोलते है वायल्लस एक्टि है इसको डिशनर करते हो तो आपका म्यूजिक प्ले हो जाएगा कनेट करते हो तो म्यूजिक रुख जाएगा और साथ में यह काफी मिनिमल है कमफ़टेबल भी है नाइन फिफिटी रूपीज के असपास मिला हमें यह लाउडनेस भी अच्छी है रियल में लिंक करके आता है तो सब कुछ मुझे काफी बैलनस लगा भाई इसका डीजो वाले गातो इसलिए डीजो वाले बावू इसका गाना बजा तो इसलिए यह नंबर वन पे आया बोट का वैसे अपना भी एक फायदा है बोट की सर्विस सबसे अच्छी मिल जाती है जितने मैंने देखे हैं इस तरह के ब्रैंड जो आते हैं ना नोईज बोट मीवी इन सब में बोट की सर्विस अच्छी है तो यह था भाई हमारा सबसे बेकार से लेके कौन-कौन नंबर वन पे आया आई होप आपके वीडियो प्रसंद आ योगी वीडियो प्रसंद आ तो लाइक से सब्क्राइब करना ना मिलता आपसे अगले वीडियो